साइकोलोजी कहती है कि यह मत देखो की दुनिया में कौन सुन्दर है देखना है तो यह देखो की किसके होने से आपकी दुनिया सुन्दर है महिलाएं दिन में 18 बार संभोग के बारे में सोचते हैं जो की पुरुषों की मुकाबला में आधा है यानि की पुरुष महिलाओं से ज्यादा संभोग के बारे में सोचते हैं और बाते करते हैं ऐसी महिलाओं पर कभी शक नहीं करना चाहिए जो संभोग करते समय आपके लिंग को अपनी गुफा में लेने से ना रोकें। यदि कोई महिला नशीली दवाया शराब का सेवन करती है, तो उस महिला के संभोग करने की इच्छा बढ़ जाती है। लेकिन नशीली पदार्थों का ज्यादा सेवन करने से महिला अपनी कामोत तेजना की इच्छा खोभी सत्ती है। प्रथम प्रेम ही सच्चा प्रेम होता है, बाद में किया हुआ प्रेम तो अपने को भूलने का एक मात्र प्रयास होता है। साइकोलोजी के अनुसार अगर आप सेक्स से सहमत नहीं है, तो इस दुनिया में आपकी कोई भी इज़त नहीं करेगा, चाहे वह तुम्हारे अपने माबाप ही क्यों न हो। हमारे पास दो कान और एक मुह हैं, ताकि हम जितना बोलते हैं उससे दुगुना सुन सकें। में तभी डालती है, जब वह बहुत ज्यादा उत्तेजित होती है। जो कभी रो नहीं सकता, वह प्रेम भी नहीं कर सकता, क्योंकि रुदन और प्रेम दोनों एक ही स्त्रोत से निकलते हैं। एक रिसर्च के अनुसार 50% लोग विवाह तक कुमवारे रहना चाहते हैं, जबकि 49% लोगों का यह मानना है कि शादी से पहले शारिरिक संबंध का जितना हो सके उतना आनंद लेना चाहिए। साइकोलोजी कहती हैं कि जब कोई महिला आपके सामने अपने कपड़े उतार देती हैं, तो हमेशा याद रखिये कि वह अपना आदर सतकार भी उतार देती हैं। संब्भोग करने से पहले यदि आप महिला से थोड़ी प्यार की बाते करते हैं और उसके शरीर के अलग-अलग हिस्से पर चुम्बन करते हैं, तो संब्भोग के दौरान महिला को काफी आनंद आता है। और अगर आप ऐसा नहीं करते, तो आप असभ्य हैं, गवार है, बदमाश है। अमीर लड़का हूंडने के चक्कर में, कई बार माबाप अपनी बेटी को ऐसे शक्स के हवाले कर देते हैं, जो उसे सारी जिन्दगी सिर्फ खिलोना समझता है। जिस तरह मर्द के मर जाने से औरत अनाथ हो जाती है, उसी तरह औरत के मर जाने से मर्द के हाथ पाफ तूट जाते हैं। स्त्री गालिया सह लेती है, मार भी सह लेती है, पर मायके की निंदा उससे नहीं सही जाती जो महिला अपने दोनों स्तनों को आपको छूने से नहीं रोपती है, तो इसका मतलब वह आपके साथ हमबिस्तर होना चाहती है बुद्धिमान लोग हर चीज़ पर सवाल उठाते हैं, और मुखों के पास हर बात का जवाब होता है जब पुरुष किसी महिला के स्तन से निकलने वाला दूध पीता है, तो पुरुष के अंदर की काफी बीमारिया खत्म हो जाती है जिन महिलाओं के कमर के निचले वाले हिस्से में हलका सा गड़ा बन जाता है, तो वह उसकी सुन्दर्ता का प्रतीक माना जाता है एक पत्नी अपने पती का लिंग अपनी योनी में लेने के लिए तभी राजी होती है, जब वह बहुत ज्यादा उत्तेजित होती है महिलाओं को घोडी बनाकर पीछे से लिंग डालने पर महिलाओं का पानी जल्दी निकल जाता है और वह जल्दी संतुष्ट हो जाती है दोस्त बढ़कर प्रेनी हो मकते हैं, अक्सर होते भी हैं, लेकिन प्रेनी घटकर सिर्फ दोस्त कभी नहीं हो सकते हर महिला अपने जीवन काल के दोरान लगभग दो किलो साथ सौ ग्राम लिपस्टिक लगा चुकी होती है बुरा व्यक्ति उस समय और भी बुरा हो जाता है, जब वह अच्छा होने का ढूं करता है वही महिलाएं गैर मर्दों से संबंध बनाने में ज्यादा दिल्चस्पी रखती हैं, जिन्हें अपने पती से वो सब नहीं मिलता है, जो वह चाहती है साइकोलोजी के अनुसार भुखे पेट की तुलना में खाना खाकर लोग ज्यादा अच्छे से संभोग करते हैं यदि आपके पेशाब में जलन हो रही है, तो यह इस बात का प्रतीक है कि उसके शरीर में पानी की कमी हो गई है, इसलिए हमें पानी और तरल पदार्थ ज्यादा खाने पीने चाहिए जो पुरूश महिलाओं के साथ काफी ज्यादा ताकत और जोशिले तरह से संभोग करते हैं, महिलाएं उनसे काफी ज्यादा संतुष्ट होती हैं जो मन की पीडा को सपष्ट रूप से नहीं कह सकते, उनहीं को क्रोध अधिकाता है